और अब इस एपिसोड में हम देखते हैं कि जब नियली ने लेजेंडरी फॉरबिडन आर्ट का यूज़ किया था तो हर वो अटैक मॉन्स्टर को जाकर लगा था और वहाँ उनके टकराव से बहुत बड़ी एनर्जी वेव जनरेट हो जाती है और आसपास हर जगह भूकंप आ जाता है। ये माहौल बहुत ज़्यादा खतरनाक और डरावना था क्योंकि इतनी खुशहाल जगह पर आज ये तबाही का मंजर आया हुआ था। शैन होंग ये सब देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक होते हैं और क्योंकि ऐसे खतरनाक अटैक सिर्फ़ लेजेंडरी रैंक का योद्धा ही कर सकता है, उसे डर लगने लगता है कि कहीं लेजेंडरी रैंक ये मो तो यहाँ नहीं आ गए हैं, कहीं ये जोंग के फादर ये मो यहाँ आ गए हो और मेरी सारी प्लानिंग पर पानी फेर रहे हो। वहीं ये जोंग भी अब ये सोचने लगता है कि आखिर ये अटैक किसने किया होगा। उसको ये पता था कि ये अटैक उसके पापा ने नहीं किया है, क्योंकि उसके पापा विंड और स्नो विंड टेक्निक की प्रैक्टिस करते हैं। वो ऐसे वाला अटैक नहीं कर सकते हैं। वो अब सोचने लगते हैं कि ग्लोरी सिटी में आखिर वो कौन है जो इतना खतरनाक अटैक कर सकता है। उन्हें लगता है कि कहीं ये शीवी का काम तो नहीं। शीवी वो स्ट्रॉन्ग आदमी है जो छुप कर रह रहा है। शीवी के बारे में हम अच्छे से आगे के एपिसोड्स में जानेंगे, लेकिन अब सिटी लॉर्ड को थोड़ी राहत की सांस मिली थी, क्योंकि अगर ये अटैक सच में शीवी ने किया होगा तो सिटी को एक और लेजेंडरी रैंक का योद्धा मिलने वाला है और ये बहुत अच्छी बात होने वाली है। और अब आगे जब नियली और येजी उनकी शादी होगी और वो दोनों जब इस शहर को संभालेंगे तो शीवी उनके लिए काम करेगा, इस शहर को नई ऊंचाई पर ले जा सकेगा। वहीं शेन होंग डरते डरते सिटी लॉर्ड के पास आते हैं, क्योंकि उसे ये डर लग रहा था कि कहीं ये जोंग ने शेन होंग को उसे हमला करते हुए देख तो नहीं लिया था, लेकिन सिटी लॉर्ड ने उसे नहीं देखा था और उसे ऐसा ही लगा था कि शेन होंग सिटी लॉर्ड की मदद करने आ रहा था। शेन होंग सिटी लॉर्ड की खैरियत पूछता है, जिस पर जब सिटी लॉर्ड खुद को ठीक बताते हैं तो नियली आगे की तरफ़ बढ़ने लगता है। नियली खुद अभी ये नहीं बताना चाहता था कि अटैक नियली ने किया है, क्योंकि अगर शेन होंग को ये पता चलेगा तो शेन होंग का कलेजा फट के हाथ में आ जाएगा और वो अब नियली को जान से मारने की कोशिश करने लगेगा। अब नियली फिर आगे बढ़ता है और बाकी मॉन्स्टर्स के पास जाने लगता है। नियली ने जिस स्क्रॉल का अभी तक यूज़ किया था, उस स्क्रॉल का नाम लेजेंडरी फॉरबिडन कर्स स्क्रॉल है और वो इसका सिर्फ़ यूज़ छह बार ही कर सकता है, इसलिए वो स्क्रॉल का यूज़ ना करके मैजिकल ब्लेड्स का यूज़ करने का डिसाइड करता है। वो जब ये देखता है कि बहुत सारे सैनिक अब भी मॉन्स्टर्स के हाथों मारे जा रहे थे तो वो तुरंत अपने ब्लेड्स को बाहर निकालता है। इनके इन ब्लेड्स का नाम टियान चिंग फ्लाइंग नाइफ है। ये ब्लेड मॉन्स्टर्स को जान से तो नहीं मार सकते हैं, लेकिन ये ब्लेड्स मॉन्स्टर्स को काफ़ी ज़्यादा सोल पावर एब्जॉर्ब कर सकते हैं, जिस वजह से जब मॉन्स्टर कमज़ोर हो जाएँगे तब सैनिक मॉन्स्टर को आसानी से मार पाएँगे। अब नियरली एक ब्लेड मॉन्स्टर पर दे मारता है और उसके मारते हुए वो मॉन्स्टर नीचे गिर जाता है। फिर सैनिक वहाँ आकर उस मॉन्स्टर को जान से मार डालते हैं और अब नियरली दूसरे मॉन्स्टर्स को भी इस ब्लेड से मारता है और सिटी लॉर्ड जिस मॉन्स्टर से लड़ रहे थे, जब एक ब्लेड उस पर लगती है तो वो घायल हो जाता है और अब सिटी लॉर्ड उसको जान से मारने के लिए आगे बढ़ते हैं। सिटी लॉर्ड को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था क्योंकि जिस शहर की रक्षा करने की कसम सिटी लॉर्ड ने खाई, उस शहर को आज ये मॉन्स्टर तबाह कर रहे हैं। सिटी लॉर्ड गुस्से में अब अपनी तलवार को उठाकर बीस पर हमला कर देते हैं। बीस भी ऊपर काउंटर अटैक करता है और उन दोनों के अटैक अब एक दूसरे को पीछे धकेलने लगते हैं और फिर थोड़े स्ट्रगल के बाद सिटी लॉर्ड फाइनली बीस को जान से मार गिराते हैं। सिटी लॉर्ड की ताकत देखकर शैन होंग बहुत ज़्यादा शौक हो जाता है और फिर उन लोगों के बारे में भी सोचने लगता है जो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और वो सिटी के अंदर कहीं छुपे हुए हैं। अब बड़े बड़े मॉन्स्टर्स के मरते ही छोटे मॉन्स्टर्स बिखरने लगते हैं और वो यहाँ वहाँ भागने लगते हैं। वहीं सिटी लॉर्ड जिन्होंने अभी एक बीस्ट को मारा था वो वापस जाने लगते हैं, लेकिन तभी वो देखते हैं कि उस मरे हुए बीस्ट के अंदर से डीमन स्पिरिट बाहर निकल आई है।
इसका नाम demon spirit of the snow storm great ape है। ये एक तरह से स्पिरिट रिंग है जो ताकतवर मॉन्स्टर्स के मरने पर उनके शरीर से निकलती है। इसको एब्जॉर्ब करने से वॉरियर और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है। सिटी लॉर्ड ये देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं और शैन होंग इसको देखकर बहुत दुखी होता है, क्योंकि ये डीमन स्पिरिट सिटी लॉर्ड हासिल कर रहे थे, क्योंकि उसका मन करता है कि वो सिटी लॉर्ड से ये छीन ले, क्योंकि अगर सिटी लॉर्ड इसको हासिल कर लेते हैं तो वो भी लेजेंडरी रैंक पर पहुँच जाएँगे और फिर शेन होंग के लिए अपने इविल प्लान्स को पूरा करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। वो अब सिटी लॉर्ड के पास आकर उसे छीनने की कोशिश करने लगते हैं कि तभी सिटी लॉर्ड उसको देख लेते हैं और शेन होंग की हिम्मत नहीं हो पाती और वो और वो फिर से शांत खड़ा हो जाता है और उनको बधाई देता है कि आपको इतनी ताकतवर डीमन स्पिरिट मिली है। सिटी लॉर्ड जो बहुत ज़्यादा खुश थे, वो शेन होंग के इविल फेस को नहीं पहचान पाते और वो उसको धन्यवाद करते हैं कि उसने उसकी मदद की। शेन होंग बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड स्माइल देने लगता है और फिर हम नियली को देखते हैं जो अब अलग अलग मॉन्स्टर पर वो ब्लेड्स छोड़ रहा था और जब ब्लेड्स मॉन्स्टर को जाकर लग रही थी तो मॉन्स्टर कमज़ोर हो जा रहा था और सैनिक आसानी से उनको मारकर आगे बढ़ रहे थे। इस तरीके से नियली ने कई सारे गोल्ड लेवल मॉन्स्टर को मार दिया होता है और अब ऐसा लगने लगता है कि मानो नियली और उसके दोस्त जीत रहे हों। नियली के सभी दोस्त और सभी सेना बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और फिर अब यहाँ लड़ते लड़ते सुबह हो जाती है, जिसके बाद ये एपिसोड फिर यहीं खत्म हो जाता है।